हेलो दोस्तों, नमस्कार। Welcome to this amazing platform top ten classes. मैं अभिषेक कुमार आपको गणित पढ़ा रहा हूं, जिसमें हम लोग त्रिकोणमिति पढ़ रहे हैं। पिछली वीडियो में हमने त्रिकोणमिति की प्रश्नावली तीन दशमलव तीन की इंट्रोडक्शन पर चर्चा की थी। आज की वीडियो में हम प्रश्नावली तीन दशमलव तीन एन सी ई आर टी की हल करेंगे। तो देखिए शुरुआत करते हैं बिना देर किए। पहला प्रश्न है साइन स्क्वायर पाई बाई छः, साइन स्क्वायर पाई बाई छः plus cos square pi by तीन, कॉस स्क्वायर पाई बाई तीन minus tan square pi by four, minus tan square pi by four बराबर माइनस एक बटा दो। क्या कीजिए, उन्होंने कहा है प्रूफ दैट. क्या कीजिए, सिद्ध कीजिए। क्या कीजिए, सिद्ध कीजिए। तो देखिए हमें सिद्ध करना है साइन स्क्वायर पाई बाई छः plus cos square pi by तीन minus tan square pi by four बराबर माइनस एक बटा दो। तो हम लोग लेंगे क्या, आप देखिए ध्यान से, ये बराबर के क्या, इधर के पक्ष को हम लोग क्या बोलते हैं, बायां पक्ष बोलते हैं, ठीक है। और ये हमारा कौन सा पक्ष है, ये हमारा दायां पक्ष है, दायां पक्ष, ठीक है। क्या करेंगे हम, बायां पक्ष और कौन सा, दायां पक्ष। तो बाएं पक्ष में हम क्या करेंगे, दोनों में से कोई एक पक्ष लेके हल करते हैं। तो हम यहाँ शुरुआत कहाँ से करेंगे, बाएं पक्ष से। देखिए यहाँ सबसे पहले क्या लिखेंगे, बायां पक्ष, ठीक है। बायां पक्ष हमारा क्या हो जाएगा, साइन स्क्वायर पाई बाई छः plus cos square pi by तीन minus tan square pi by four, ठीक है। देखिए यहाँ लिखा है साइन स्क्वायर पाई बाई छः, साइन स्क्वायर पाई बाई छः। हमने एक टेबल पढ़ाई थी आपको, जिसमें हमने जीरो से लेकर के नब्बे अंश तक के मानों की चर्चा की थी छह त्रिकोणमितीय अनुपातों की। उसमें हमने उसके अंश डिग्री में मान को रेडियन में भी परिवर्तित करके लिखा था। आपको ध्यान हो तो साइन स्क्वायर पाई बाई छः का जो डिग्री में मान होता है वो तीस डिग्री होता है। कितना होता है, तीस डिग्री। तो साइन तीस डिग्री का मान होता है एक बटा दो, तो ये हो जाएगा एक बटा दो का होल स्क्वायर। प्लस आगे बढ़े तो पाई बाई तीन का डिग्री में जो मान होता है वो कितना होता है, तीस। कितना होता है, साठ होता है। कितना होता है, साठ होता है। तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा कॉस साठ अंश का मान एक बटे दो का होल स्क्वायर। यहाँ देखिए स्क्वायर लगा है ना, स्क्वायर जब हटता है तो वो पूरा टोटल पे चला जाता है, ठीक है। अगली लाइन में हम लोग लिखेंगे minus tan pi by four. Pi by four का मतलब कितना, फोर्टी फाइव डिग्री। कितना, फोर्टी फाइव डिग्री, मतलब टेन पैंतालीस अंश, और टेन पैंतालीस अंश का मान होता है एक, तो ये हो जाएगा किसका, एक का स्क्वायर। आगे हल करते हैं हम लोग इसे, तो ये कितना हो जाएगा, एक बटा दो का होल स्क्वायर करेंगे तो एक का वर्ग एक और दो का वर्ग कितना हो जाएगा, चार, प्लस यहाँ कितना हो जाएगा, एक का वर्ग एक और दो का वर्ग कितना, चार, माइनस कितना हो जाएगा, एक का वर्ग एक ही रहेगा।
यहाँ देखिए हर बराबर है दोनों में, क्या बराबर है, हर। अगर हर बराबर रहता है तो अंश को हम लोग आपस में क्या कर लेते हैं, जोड़ या घटा लेते हैं। तो यहाँ क्या हो जाएगा, एक और एक कितना, दो, बाई कितना हो जाएगा चार, माइनस कितना एक, ठीक है। हम लोग इसे और आगे हल करेंगे तो ये दो आपस में क्या हो जाएगा, इसे हम लोग भाग देंगे दो से तो ये कट जाएगा एक बार में, और ये कितनी बार में, दो बार में। तो यहाँ कितना हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा एक बटा दो माइनस कितना एक, ठीक है ना। इसे सॉल्व करेंगे तो इसका बटा क्या कर लेते हैं, एक कर लेते हैं, और इसे हल करेंगे तो इसका एलसीएम हो जाएगा दो, ठीक है। इन दोनों का एलसीएम कितना हो जाएगा दो, दो में दो से भाग देंगे तो एक बार जाएगा, और एक में एक से गुणा करेंगे तो एक माइनस एक में दो से भाग देंगे तो दो बार जाएगा, और दो में एक से गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा दो। दो बड़ा है और एक क्या है, छोटा है, इसलिए माइनस का चिन्ह आएगा, माइनस एक बटा दो, ठीक है ना। ये हमारा कौन सा पक्ष आ गया, दायां पक्ष आ गया। तो यहाँ क्या लिखेंगे, बराबर दायां पक्ष। कौन सा पक्ष हो गया, दायां पक्ष, ठीक है। तो इस प्रकार क्या होता है, ये हमारी सवाल क्या हो जाती है, सिद्ध हो जाती है कि बायां पक्ष जो है वो भी कितना है, माइनस एक बटा दो, और दायां पक्ष भी हमारा कितना है, माइनस एक बटा दो, अर्थात बायां पक्ष बराबर कौन सा, दायां पक्ष। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर दो। देखिए क्वेश्चन नंबर दो हमारे पास है two sine square pi by छः, टू साइन स्क्वायर पाई बाई छः, ठीक है। फिर आगे क्या है, प्लस कॉसेक स्क्वायर सात पाई पाई छः, प्लस कॉसेक स्क्वायर सात पाई बाई छः। आगे उन्होंने लिखा है कॉस स्क्वायर पाई बाई तीन। अच्छा ये कॉसेक है, ये क्या है, कॉसेक स्क्वायर सात पाई बाई छः, कॉसेक स्क्वायर सात पाई बाई छः, कॉस स्क्वायर पाई बाई तीन, कॉस स्क्वायर पाई बाई तीन बराबर कितना है, बराबर हमारे पास है तीन बटा दो। कितना है, तीन बटा दो। ध्यान से देखिए, सबसे पहले तो हम लोग इसमें से कौन सा पक्ष लेंगे, बायां पक्ष लेंगे। ये देखिए हमने बायां पक्ष ले लिया, इसमें से बायां पक्ष। बायां पक्ष हमारे लिए क्या है, two sine square pi by छः प्लस कॉसेक स्क्वायर सात पाई बाई छः into cos square pi by तीन, ठीक है। अब इसे क्या करेंगे, हल करेंगे। ध्यान से देखिए, अगर आपको टेबल याद नहीं है तो आप टेबल को सामने रखकर भी इस क्वेश्चन को लगा सकते हैं। यहाँ लिखा है पाई बाई छः, पाई बाई क्या छः, पाई बाई छः का मतलब तीस डिग्री होता है। कितना होता है, तीस डिग्री होता है। तो यहाँ हो जाएगा दो गुणे साइन तीस डिग्री, साइन तीस डिग्री का मान होता है एक बटा दो, और एक बटा दो का क्या हो जाएगा, होल स्क्वायर, ठीक है। प्लस क्या लिखा है, प्लस कॉसेक स्क्वायर सात पाई बाई छः, कॉसेक स्क्वायर सात पाई बाई छः, तो ये कितना हो जाएगा, अगर इसे सॉल्व करेंगे, इसे सॉल्व करने के लिए हमें इसे हल करना पड़ेगा। कॉसेक स्क्वायर, ठीक है, कितना सात पाई है, कितना है सात पाई है, तो इसे लिख सकते हैं हम लोग पाई प्लस पाई बाई छः, पाई प्लस पाई बाई छः, मतलब पाई एक सौ अस्सी अंश प्लस पाई बाई छः, छः का नाम छः, छः और एक कितना सात पाई बाई छः, ठीक है। यहाँ क्या हो जाएगा, कॉस स्क्वायर कितना, ये पाई बाई तीन है, पाई बाई तीन का मतलब हो जाएगा साठ डिग्री, कितना हो जाएगा साठ डिग्री, और साठ डिग्री का मान होता है एक बटा दो। कॉस साठ डिग्री का मान एक बटा दो हो जाएगा और इसका क्या हो जाएगा, होल स्क्वायर। आगे देखिए इसका स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा दो गुणे एक बटा कितना, चार plus cosec square pi pi plus pi by छः। मतलब समझ रहे हैं आप, हम लोगों ने क्या पढ़ा था, वो चतुर्थांश पढ़ा था। चतुर्थांश में ये कितना है, ये जीरो डिग्री है और ये कौन है, पाई है। और पाई के बाद अगर हम लोग यहाँ हैं, यहाँ से यहाँ आएंगे और इसमें कुछ भी जोड़ेंगे तो किस खाने में चले जाएंगे, तीसरे खाने में चले जाएंगे। और तीसरे खाने में हम लोग क्या लिखते हैं, ए एस टी, क्या, टेन, कौन, टेन और कॉट पॉजिटिव रहेगा, बाकी पूरा क्या रहेगा, निगेटिव रहेगा, ठीक है ना। ये क्या हो जाएगा हमारा, ये हो जाएगा माइनस, क्या हो जाएगा, छह से लिख देते हैं कॉसेक स्क्वायर क्या, माइनस पाई बाई छह गुणे एक बटा कितना हो जाएगा ये चार, ठीक है। ये हो जाएगा दो से ये कट जाएगा तो यहाँ हो जाएगा एक बटा दो प्लस ये माइनस बाहर आ जाएगा, माइनस कहाँ आ जाएगा, बाहर आ जाएगा, ये प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस, क्या हो जाएगा कॉसेक स्क्वायर पाई बाई छः गुणे एक बटा कितना, चार, पाई बाई छः। पाई बाई छः का मतलब होता है कितना, तीस डिग्री, कितना होता है, तीस डिग्री। तो कॉसेक तीस डिग्री का मान जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, माइनस दो का हो जाएगा होल स्क्वायर गुणे कितना, एक बटे चार, ठीक है, दो का होल स्क्वायर गुणे कितना, एक बटे चार। तो यहाँ कितना हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा कितना, माई एक बटा दो, कितना हो जाएगा, एक बटा दो, ठीक है। अच्छा यहाँ जो हमारा माइनस है ये बाहर आएगा तो ये ये जो माइनस हमारा है वो किसके साथ रहेगा, माइनस कॉसेक के साथ रहेगा, ठीक है, ये इसके साथ रहेगा, ठीक है। जब ये स्क्वायर टूटेगा तो इसका मान ऑन रखेंगे तो यहाँ क्या रहेगा, प्लस रहेगा, और यहाँ क्या हो जाएगा, माइनस दो का क्या हो जाएगा, होल स्क्वायर, माइनस दो का होल स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा प्लस चार और गुणे एक बटा कितना, चार, ठीक है। चार से चार क्या हो जाएगा, कट जाएगा, यहाँ कितना बचेगा, एक बटा दो प्लस एक, ठीक है। इसे सॉल्व कर लीजिए, दो एक नाम दो, दो में से एक, दो में एक जोड़ देंगे कितना हो जाएगा, तीन बटा दो, ठीक है ना। ये हमारा क्या हो जाएगा, दायां पक्ष, क्या हो जाएगा, दायां पक्ष। अर्थात हम लोग लगा कहां से रहे हैं, बाएं पक्ष से, और हमें मिला कौन सा, दायां पक्ष। कौन मिला, दायां पक्ष, ठीक है ना। इसे हम लोग क्या बोलेंगे, दायां पक्ष। जब दायां पक्ष मिल जाता है तो हम लोग क्या बोलते हैं, सिद्ध हुआ। क्या हुआ, सिद्ध हुआ। क्यों, क्योंकि बायां पक्ष जो है वो किसके बराबर हो गया, दायां पक्ष के बराबर हो गया, ठीक है। बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या तीन है हमारे लिए, कॉट स्क्वायर पाई बाई छह। प्रश्न संख्या तीन, कॉट स्क्वायर पाई बाई छह प्लस कॉसेक स्क्वायर पांच बाई पांच पाई बाई छह, कॉसेक स्क्वायर पांच पाई बाई छह, और क्या है हमारे पास, प्लस तीन टेन स्क्वायर पाई बाई छह, प्लस तीन टेन स्क्वायर प्लस तीन टेन स्क्वायर पाई बाई छह बराबर कितना हो जाएगा, बराबर हो जाएगा कितना, छः हो जाएगा। ठीक है, सबसे पहले हम लोग क्या लिखेंगे, बायां पक्ष लिखेंगे। क्या लिखेंगे, बायां पक्ष। बायां पक्ष हमारे लिए क्या है, बायां पक्ष हमारे लिए है कॉट स्क्वायर पाई बाई छः प्लस कॉसेक पाँच पाई बाई छः प्लस तीन टेन स्क्वायर पाई बाई छः। ठीक है, देखिए हम लोग क्या करते हैं, अब इसे सॉल्व करने का प्रयास करेंगे। सॉल्व करेंगे तो यहाँ कॉट के लिए हमारे पास सही चीजें लिखी हैं, इसे हम लोग क्या कर सकते हैं, डिग्री में मान जानते हैं, लेकिन पाँच पाई बाई छः को क्या करना पड़ेगा, हमें बदलना पड़ेगा। ये क्या हो जाएगा हमारे लिए, कॉट पाई बाई छः का होल स्क्वायर प्लस यहाँ कितना हो जाएगा, ये कॉसेक पाँच पाई बाई छः है ना, तो कॉसेक पाँच पाई बाई छः का क्या हो जाएगा, cosec cosec pi minus pi by छः प्लस तीन क्या हो जाएगा, टेन पाई बाई छः का क्या हो जाएगा, होल स्क्वायर। ठीक है, अगली लाइन में हम लोग इसे क्या करेंगे, सॉल्व करके लिखेंगे, तो ये क्या हो जाएगा हमारे लिए, कॉट पाई बाई छः का होल स्क्वायर प्लस प्लस ये हो जाएगा क्या, कॉसेक पाई बाई छः प्लस तीन कितना हो जाएगा, टेन पाई बाई छः का क्या हो जाएगा, होल स्क्वायर। देखिए यहाँ जो cosec pi minus pi by छः हो रहा है, इसका क्या हो जाएगा, हम लोग दूसरे खाने में हैं। देखिए ये हमारी लाइन है, ये जीरो डिग्री है, ये 180 डिग्री है। 180 में यदि आप कुछ घटाते हैं तो दूसरा खाना होगा, और दूसरे खाने में ए और एस के हिसाब से साइन और कॉसेक क्या रहेगा, पॉजिटिव रहेगा। तो साइन और कॉसेक क्या हो गया, पॉजिटिव हो गया। ठीक है ना, कॉसेक है तो कॉसेक पॉजिटिव हो गया। तो यहाँ क्या हो जाएगा, कॉट पाई बाई छः, कॉट पाई बाई छः का मतलब कितना होता है, तीस अंश, और तीस अंश का मान होता है करणी में तीन का क्या, whole square plus cosec pi by छः, कॉसेक पाई बाई छः का मतलब कितना, दो, प्लस तीन गुणे टेन पाई बाई छः, टेन पाई बाई छः का मतलब एक बटा करणी में तीन, तो इसका क्या हो जाएगा, होल स्क्वायर। देखिए करणी में तीन का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन प्लस कितना, दो, यहाँ हो जाएगा तीन गुणे करणी में तीन का करेंगे तो तीन ही होगा, और तीन से तीन क्या हो जाएगा, कट जाएगा। यहाँ हो जाएगा हमारे पास तीन प्लस दो प्लस एक, तीन दो पाँच और एक कितना, छः हो जाएगा। ये हमारे लिए क्या हो जाएगा, दायां पक्ष आ गया। हम लोग क्या लिखेंगे, दायां पक्ष, अर्थात क्या हो जाएगा, बायां पक्ष बराबर क्या हो जाएगा, दायां पक्ष हो जाएगा। ठीक है ना, इस प्रकार क्वेश्चन नंबर तीन होता है। और क्वेश्चन नंबर बढ़ते हैं चार की ओर। प्रश्न संख्या चार हमारे पास है, प्रश्न संख्या चार हमारे पास है टू साइन स्क्वायर तीन पाई बाई चार, टू साइन स्क्वायर तीन पाई बाई चार plus two cos square pi by four plus two cos square क्या हो जाएगा हमारे पास, पाई बाई फोर।
पाई बाई फोर प्लस हमारे पास हो जाएगा two sec square pi by तीन, two sec square pi by तीन बराबर में प्रूव करना है टेन। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग क्या लिखेंगे, सबसे पहले हम लोग इसमें से बायां पक्ष लिखेंगे। क्या लिखेंगे, बायां पक्ष। बायां पक्ष हमारे लिए क्या है, बायां पक्ष हमारे लिए है टू साइन स्क्वायर तीन पाई बाई चार plus two cos square pi by चार। ठीक है, यहाँ क्या हो जाएगा, प्लस यहाँ हो जाएगा two sec square pi by तीन। ठीक है, अब देखिए हम देख रहे हैं कि दो तो सब में है, दो तो हमारे पास क्या है, सब में है, दो सब में से क्या कर लेते हैं, कॉमन कर लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ क्या बचेगा, यहाँ हो जाएगा साइन ब्रैकेट में पाई माइनस पाई बाई फोर। ठीक है, और इसका क्या हो जाएगा, होल स्क्वायर, क्योंकि होल स्क्वायर है। ध्यान से देखिए, हमने तीन पाई बाई चार को तोड़ दिया है, तीन पाई बाई चार को क्या कर दिया है, तोड़ दिया है। कैसे, pi minus pi by four, आप इसे हल करेंगे तो ये हो जाएगा चार का नाम चार, चार में से एक पाई घट जाएगा तो कितना हो जाएगा, तीन पाई बाई चार, प्लस कितना हो जाएगा, प्लस यहाँ हो जाएगा हमारे पास कॉस स्क्वायर पाई बाई चार प्लस सेक स्क्वायर पाई बाई तीन। ठीक है, ध्यान से देखिए, अगर हम लोग इसे सॉल्व करते हैं पाई माइनस पाई साइन 180 अंश माइनस थीटा, तो खाना कौन सा होगा, दूसरा होगा। दूसरे खाने में साइन और कॉसेक क्या होते हैं, पॉजिटिव होते हैं। देखिए हम लोगों ने देखा था ना, ए एस, एस दूसरे खाने में आता है जिसमें कौन कौन, साइन और कॉसेक क्या होते हैं, पॉजिटिव होते हैं। तो दूसरे खाने में साइन क्या रहेगा, पॉजिटिव रहेगा। तो यहाँ क्या हो जाएगा, दूसरे खाने में यदि साइन पॉजिटिव है तो ये हो जाएगा हमारे पास दो तो बाहर है ही हमारे पास, यहाँ हो जाएगा क्या, sine square pi by four plus क्या हो जाएगा, cos square pi by four plus sec square pi by तीन। ठीक है, देखिए sine square theta plus cos square theta बराबर कितना हो जाएगा, एक। इसकी वैल्यू टोटल मिला के कितनी हो जाएगी, एक हो जाएगी। ठीक है, प्लस यहां हमारे पास क्या लिखा है, सेक स्क्वायर पाई बाई तीन, पाई बाई तीन का मतलब होता है साठ डिग्री। कितना डिग्री, साठ डिग्री। और सेक साठ अंश का जो मान होता है वो हमारे पास जो कॉस साठ का मान होगा उसका उल्टा होगा। कॉस साठ का मान एक बटा दो होता है तो सेक साठ का मान हो जाएगा दो, दो का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, प्लस चार, चार और एक कितना हो जाएगा, पांच हो जाएगा, और पांच में दो से गुणा करेंगे तो दस। ये हमारे पास कौन आ गया, दायां पक्ष। कौन सा है, दायां पक्ष, अर्थात बायां पक्ष बराबर दायां पक्ष। इसलिए हम लोग क्या कर दिए हैं, सवाल नंबर चार को भी क्या किए हैं, सिद्ध कर दिए हैं। ठीक है, बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या पांच। प्रश्न संख्या पांच में कहा गया है मान ज्ञात कीजिए। क्या कीजिए, फाइंड द वैल्यू, मान ज्ञात कीजिए। किसके किसके मान ज्ञात कर रहे हैं, सबसे पहले उन्होंने कहा है साइन पचहत्तर अंश का, किसका, साइन पचहत्तर, ठीक है। फिर उन्होंने कहा है टेन पंद्रह, कितना टेन, पहले साइन पंद्रह, साइन पचहत्तर लगा लेते हैं। देखिए साइन पचहत्तर के लिए हमारे पास क्या हो जाएगा, सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, साइन पचहत्तर का तो मान जानते नहीं, क्योंकि आपने वो जो टेबल लिखी है उस टेबल में पचहत्तर अंश का मान आपको नहीं मिलेगा। तो हम लोग क्या करेंगे, इसे तोड़ के लगाएंगे। साइन पचहत्तर को हम लोग इस टाइप से लिखते हैं, साइन, साइन फोर्टी फाइव प्लस तीस, पचहत्तर, चालीस तीस सत्तर और पाँच क्या हो जाएगा पचहत्तर। तो ये हो जाएगा हमारा साइन पैंतालीस अंश प्लस कितना तीस अंश, तो ये हो जाएगा साइन कितना पचहत्तर अंश। अब हम लोग यहाँ सूत्र लगा देंगे किसका, साइन ए प्लस बी का। हमने कल सूत्र पढ़ा था, आपको ध्यान हो कि सूत्र हो जाएगा साइन एक्स प्लस वाई। पिछली वीडियो में हमने आपको इस प्रश्नावली से संबंधित महत्वपूर्ण सूत्रों की चर्चा की है, आप जरूर जाकर के वो वीडियो देखें। यहाँ हो जाएगा क्या, sine x plus sine x cos y plus cos x sine y, ठीक है ना। ये सूत्र हम लोग क्या करेंगे, यहाँ प्रयोग करेंगे। देखिए ये जब सूत्र प्रयोग करेंगे यहाँ क्या हो जाएगा, सबसे पहले साइन आएगा, साइन पैंतालीस, फिर क्या आएगा कॉस तीस, फिर प्लस का चिन्ह आएगा, अब क्या आएगा साइन तीस और कॉस क्या आएगा पैंतालीस। तो साइन पैंतालीस डिग्री का मान होता है एक बटा करणी में दो गुणे कॉस तीस अंश, तो कॉस तीस अंश का मान होता है करणी में तीन बटे दो प्लस साइन तीस अंश का मान होता है एक बटे दो और कॉस पैंतालीस अंश का मान एक बटा करणी में दो। चलिए पहले गुणा कर लेते हैं। गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा करणी में तीन बटे दो करणी में दो प्लस एक बटा दो करणी में दो। आप देख पा रहे हैं यहाँ हर क्या है दोनों में बराबर है, इसलिए अंश आपस में क्या हो जाएगा जुड़ जाएगा, मतलब करणी में तीन प्लस वन अपान दो करणी में दो, ठीक है ना। ये किसका मान है, ये साइन पचहत्तर अंश का मान है, ठीक है ना। आप चाहें तो इसी साइन पचहत्तर अंश के मान में इसका रेशनलाइजेशन कर सकते हैं, मतलब करणी में दो से ऊपर और नीचे क्या कर सकते हैं गुणा। वैसे करणी हर में नहीं रहनी चाहिए, इस वजह से हमने करणी में दो से ऊपर नीचे क्या कर दिया है गुणा। तो यहाँ हो जाएगा कितना, ये हो जाएगा करणी में छह प्लस करणी में दो बटा ये इससे साथ गुणा होगा तो ये हो जाएगा कितना करणी में चार। ये रहा किसका, किसका साइन पचहत्तर अंश का मान, ठीक है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, जिसमें हमसे पूछा गया है टेन पंद्रह अंश का मान ज्ञात कीजिए। पांचवी की दूसरी सवाल, टेन पंद्रह अंश कितना, टेन पंद्रह अंश। देखिए टेन पंद्रह अंश, अगर टेन पंद्रह अंश की बात करें तो टेन पंद्रह कैसे लिखा जा सकता है, तो हम लोग टेन पंद्रह पंद्रह को पहले लिखेंगे टेन फोर्टी फाइव डिग्री माइनस तीस डिग्री, ठीक है। तो ये हो जाएगा टेन पैंतालीस में से तीस घटा देंगे तो कितना हो जाएगा, पंद्रह डिग्री। अभी भी बात वही है, लेकिन लिखने का तरीका जो है हमारा वो क्या हो गया है, बदल गया है। हम लोग क्या लिखेंगे अब इसके बाद, सूत्र लिखेंगे। इसके लिए सूत्र कौन सा है, टेन एक्स माइनस वाई। क्या होता है, tan x minus tan y upon one plus tan x into कौन, टेन वाई, ठीक है ना। ये सूत्र हम लोग क्या करेंगे, यहाँ अप्लाई करेंगे। ध्यान से देखिए, जब ये सूत्र यहाँ अप्लाई करेंगे तो यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा टेन पैंतालीस अंश माइनस टेन तीस अंश अपान वन माइनस वन माइनस, यहाँ माइनस है तो यहाँ प्लस टेन पैंतालीस इंटू क्या, टेन तीस। चलिए वैल्यू रखते हैं तो हमारी यहाँ वैल्यू क्या हो जाएगी, टेन पैंतालीस अंश का मान एक, टेन तीस अंश का मान एक बटा करणी में तीन अपान वन प्लस टेन पैंतालीस का मान एक और टेन तीस का मान वन अपान करणी में तीन। सॉल्व करते हैं आगे, यहाँ हो जाएगा करणी में तीन, देखिए इसका बटा क्या कर लेंगे, इसका बटा एक कर लेंगे, तो यहाँ हो जाएगा करणी में तीन माइनस एक बटा करणी में तीन और पूरे का बटा, इसे सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा करणी में तीन प्लस वन अपान करणी में तीन, ठीक है। ये वाली लाइन क्या करेगी, गुणे में बदलेगी। जब ये लाइन गुणे में बदलेगी तो ये हो जाएगा करणी में तीन माइनस वन अपान करणी में तीन। ये वाली लाइन गुणे में बदलेगी तो नीचे का जो भिन्न है उसमें अंश जो है वो हर हो जाएगा और जो हर है वो क्या हो जाएगा, अंश हो जाएगा। करणी में तीन बटा करणी में तीन प्लस वन। देखिए करणी में तीन से करणी में तीन क्या हो जाएगा, कट जाएगा। हमारे पास क्या आ जाएगा, करणी में तीन माइनस वन अपान करणी में तीन प्लस वन, ठीक है। अब क्या करेंगे, अगर आप चाहें तो इसका रेशनलाइजेशन कर दीजिए। क्या कर दीजिए, रेशनलाइजेशन। कितने से, करणी में तीन माइनस वन से अंश और हर में क्या करने पर, गुणा करने पर। करणी में तीन माइनस वन से अंश और हर में क्या करने पर, गुणा करने पर, तो हमारे पास हो जाएगा करणी में तीन माइनस वन का होल स्क्वायर अपान, यहां देखिए एक ब्रैकेट में ए प्लस बी है और अगले ब्रैकेट में क्या है, ए माइनस बी है। अगर एक ब्रैकेट में ए प्लस बी होता है और अगले ब्रैकेट में ए माइनस बी होता है तो सूत्र बनता है A square minus B square, अर्थात पहले वाले का स्क्वायर माइनस दूसरे वाले का स्क्वायर। तो यहां हो जाएगा क्या, करणी में तीन का स्क्वायर माइनस एक का स्क्वायर, ठीक है। आगे देखिए इसे हल करेंगे तो यहां हो जाएगा ए स्क्वायर, यहां जो सूत्र लग रहा है वो किसका है, यहां जो सूत्र लग रहा है वो लग रहा है A minus A minus B का होल स्क्वायर। क्या हो जाएगा, A square plus B square minus two A B. तो यहां हो जाएगा क्या, करणी में तीन का स्क्वायर प्लस एक का स्क्वायर माइनस दो गुणे करणी में तीन इंटू एक अपान क्या हो जाएगा, करणी में तीन का स्क्वायर तीन माइनस कितना एक, ठीक है। इसे सॉल्व करेंगे, देखिए यहां सॉल्व कर रहे हैं, करणी में तीन का स्क्वायर हो जाएगा तीन प्लस एक का स्क्वायर एक माइनस यहाँ हो जाएगा कितना दो करणी में तीन बटा यहाँ हो जाएगा तीन में से एक गए कितना दो। ठीक है, आगे देखिए तीन और एक कितना हो जाएगा चार माइनस दो करणी में तीन बटा कितना दो, यहाँ दो कॉमन कर लेंगे तो यहाँ हो जाएगा दो माइनस करणी में तीन बटा कितना दो, दो से दो कट जाएगा और आंसर हो जाएगा दो माइनस करणी में तीन। ये रहा किसका टेन पंद्रह डिग्री का मान दो माइनस करणी में तीन। ठीक है, बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारे लिए प्रश्न संख्या छह। प्रश्न संख्या छह में है cos pi by four minus x, cos pi by four minus x. आगे उन्होंने कहा है cos pi by four minus y, cos pi by four minus y. आगे उन्होंने कहा है minus sine pi by four minus x, फिर sine pi by four minus y बराबर साइन एक्स प्लस वाई। ये क्या करना है हमें, सिद्ध करना है। क्या करना है, सिद्ध करना है। देखिए क्या है सवाल है हमारे पास, cos pi by four minus x, cos pi by four minus y minus sine pi by four minus x sine pi by four minus y बराबर साइन एक्स प्लस वाई। हमें क्या करना है, इसे सिद्ध करना है। आपको याद हो तो हम एक सूत्र जानते हैं, cos x cos y minus sine x sine y बराबर क्या होता है, बराबर सूत्र होता है कॉस क्या x minus x plus y. किसका सूत्र होता है, कॉस एक्स प्लस वाई का होता है। देखिए x plus y, cos x plus y के सूत्र में क्या आता है, माइनस आता है, और माइनस के सूत्र में क्या आता है, प्लस आता है। ये किसका सूत्र है, कॉस का। आपको दिख रहा होगा कि ये अगर पूरा देखें, इसे अगर हम लोग x मान लें और इस पूरे को y मान लें तो आप देख पा रहे होंगे ये cos x cos y sine x sine y लिखा है। तो हम लोग क्या करेंगे, यही सूत्र अप्लाई कर रहे हैं। ठीक है ना, क्या लिखेंगे सूत्र, क्या सूत्र, cos x cos y minus sine x sine y बराबर कॉस एक्स प्लस वाई से। ठीक है, यहां क्या हो जाएगा, यहां हो जाएगा cos pi by four minus x, ठीक है, प्लस करना है, x का मान हो गया। अब क्या करेंगे, प्लस करेंगे, क्या पाई बाई फोर क्या माइनस वाई। ठीक है, तो यहाँ क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा cos pi by four pi by four आपस में ऐड हो जाएगा, तो ये हो जाएगा पाई बाई टू। ठीक है, देखिए हर बराबर है, अंश में जुड़ेगा तो एक और एक कितना दो पाई, और दो दूना कितना हो जाएगा, दो दूना चार, यहाँ हो जाएगा माइनस एक्स माइनस वाई। ठीक है, तो ये हो जाएगा cos pi by two minus common कर लीजिए तो ये हो जाएगा एक्स प्लस वाई। ठीक है, ये देखिए हम लोग इसी प्रकार अगर आगे देखें तो आगे हमारे पास क्या हो जाएगा, कॉस नब्बे माइनस थीटा, कॉस नब्बे माइनस थीटा, कॉस नब्बे माइनस थीटा क्या कहता है, पहली बात तो नब्बे कह रहा होता है कि हम अनुपात जो होता है, रेशियो होता है, उसे क्या करेंगे, बदल देंगे। तो जो कॉस है वो किस में हो जाएगा, साइन में हो जाएगा, और नब्बे में से कुछ घटा के आप किस खाने में जा रहे हैं, पहले खाने में जा रहे हैं। पहले खाने में क्या होता है, ऑल पॉजिटिव होता है, इसलिए हो जाएगा साइन एक्स प्लस वाई, मतलब कॉस नब्बे माइनस थीटा बराबर साइन थीटा। ठीक है, इस प्रकार से ये आपकी सवाल क्या हो जाती है, सिद्ध हो जाती है। ये हमने कौन सा पक्ष लिया था, बा, बायां पक्ष, ठीक है, और ये हमें जो मिला है वो कौन सा है, दायां पक्ष मिला है। ठीक है, अर्थात बायां पक्ष बराबर दायां पक्ष। देखिए प्रश्न संख्या सात, प्रश्न संख्या सात हमारे पास है tan pi by four plus x upon tan pi by four minus x बराबर one minus one plus tan x upon one minus tan x का होल स्क्वायर। ये हमें क्या करना है, प्रूव करना है। ठीक है, देखिए सबसे पहले तो हम इसमें से क्या लेंगे, बायां पक्ष लेंगे। बायां पक्ष हमारे पास क्या है, बायां पक्ष, बायां पक्ष हमारे पास क्या है, tan pi by four plus x upon क्या हो जाएगा, tan pi by four minus x. ठीक है, यह देखिए ये हमारा क्या हो गया, बायां पक्ष। हम लोगों को पता है सूत्र, कौन सा सूत्र, सूत्र यही लिखते हैं, सूत्र पता है हम लोगों को tan ए प्लस बी या इसे कहें x प्लस वाई और x माइनस वाई का, समझ रहे हैं ना, tan x प्लस वाई और x माइनस वाई का क्या होता है, जब सूत्र में प्लस होता है तब यहां लिखा जाता है tan x plus tan y, लेकिन यहां क्या लिखा जाता है, यदि माइनस है तो क्या लिखा जाएगा, माइनस लिखा जाएगा। अपान यहां लिखा जाएगा, यदि प्लस रहेगा तो यहां आएगा माइनस और प्लस रहा तो माइनस, तो यहां हो जाएगा tan x into tan y. हमने दोनों सूत्रों को एक ही में लिखने का प्रयास किया है यहां, ठीक है ना, प्लस का भी और किसका, माइनस का भी। तो आगे देखिए, आगे यहां हो जाएगा tan, ये हमारा किसका काम करेगा, x का काम करेगा, और ये कौन, y। तो यहां क्या हो जाएगा, यहां हो जाएगा tan pi by four plus tan x upon one minus tan pi by four into कौन, tan x, और पूरे का बटा, पूरे का बटा क्या हो जाएगा, यहां हो जाएगा tan pi by four minus tan x upon one minus tan pi by four into कौन, tan x. ठीक है, अब देखिए इसे जब सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करेंगे तो टेन पाई बाई फोर का मान कितना हो जाएगा, टेन पाई बाई फोर का मान हो जाएगा एक, कितना हो जाएगा एक माइनस, अच्छा इसमें प्लस है तो यह हो जाएगा प्लस कितना टेन एक्स और पूरे का बटा वन माइनस क्या हो जाएगा टेन एक्स। कैसे, टेन पाई बाई फोर का मान एक और एक का गुणा टेन एक्स में होगा तो क्या हो जाएगा, ठीक। आगे देखिए और पूरे का बटा हम लोग करेंगे तो पूरे का बटा यहां देखिए ये पाई बाई फोर है, पाई बाई फोर का मान एक माइनस टेन एक्स क्या हो जाएगा टेन एक्स अपान यहाँ हो जाएगा वन प्लस क्या टेन एक्स। देखिए यहाँ वन, ठीक, यहाँ देखिए सॉरी यहाँ प्लस रहेगा one plus tan pi by four, tan pi by four का मान एक और ये क्या हो जाएगा टेन एक्स। अब ये वाली लाइन क्या होगी गुणे में बदलेगी तो यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा one plus tan x upon one minus tan x गुणे one plus tan x upon one minus tan x, ठीक है। क्या हो जाएगा आगे देखें ये हो जाएगा वन प्लस टेन एक्स का क्या whole square upon one minus tan x का क्या होल स्क्वायर, दोनों के स्क्वायर को क्या करेंगे साथ करके लिख देंगे, ये हो जाएगा वन प्लस टेन एक्स और वन माइनस टेन एक्स का क्या होल स्क्वायर, ठीक है। इस प्रकार ये रहा आपका क्या दायां पक्ष, ठीक है, ये दायां पक्ष रहा, अर्थात बायां पक्ष बराबर दायां पक्ष। इस प्रकार आपकी सवाल नंबर सात क्या होती है, सिद्ध होती है। बढ़ते हैं अगली सवाल की ओर, सवाल नंबर आठ। देखिए सवाल नंबर आठ हमारे पास है cos pi plus x cos minus x upon sine mi sine pi minus x cos pi by two plus x बराबर कॉट स्क्वायर एक्स, ठीक है। देखिए हम इसमें से क्या सबसे पहले बायां पक्ष ले लेते हैं। हमारे पास बायां पक्ष क्या है, बायां पक्ष है, बायां पक्ष बराबर हमारे पास है क्या cos pi plus x into cos minus x upon क्या है sine pi minus x into cos pi by two क्या प्लस एक्स। ध्यान से देखिए हम लोगों को इसके लिए क्या यहाँ घूमना पड़ेगा चतुर्थांश में ए एस टी सी। ध्यान सुनिए, यहाँ लिखा है cos pi plus x, cos pi plus x, pi ये जीरो डिग्री है, ये पाई बाई टू डिग्री है, ये पाई है, ये थ्री पाई बाई टू है और ये फिर से क्या हो जाएगा टू पाई हो जाएगा, ठीक है। ध्यान से देखिए तो अगर हम लोग देखें तो ये एक सौ अस्सी डिग्री है, अगर एक सौ अस्सी डिग्री में आपको जोड़ेंगे तो खाना कौन सा हो जाएगा तीसरा खाना, और तीसरे खाने में टेन और कॉट पॉजिटिव, टेन और कॉट पॉजिटिव, बाकी सब क्या रहने वाले हैं निगेटिव रहने वाले हैं। तो हमारा जो आंसर आएगा वो क्या आएगा कॉस, कॉस रहेगा और कॉस क्या रहेगा एक्स रहेगा।
कॉस माइनस थीटा बराबर क्या होता है, कॉस थीटा ही होता है, तो ये क्या हो जाएगा, cos theta upon sine pi minus x. Sine pi minus x का मतलब पाई, 180 में से कुछ घटा रहे हैं आप, तो किस खाने में, दूसरे खाने में, और दूसरे खाने में जो साइन होता है वो पॉजिटिव होता है। क्या होता है, पॉजिटिव होता है। ये क्या हो जाएगा, साइन एक्स। ये देखिए cos pi by two plus x, pi by two line ये है, अगर आप इसमें कुछ जोड़ते हैं तो खाना आपका क्या हो जाएगा, दूसरा हो जाएगा। दूसरे खाने में साइन और कॉस एक पॉजिटिव होते हैं, बाकी सब क्या होते हैं, निगेटिव। लेकिन आप जहां खड़े हैं वो पाई बाई टू की लाइन है, और पाई बाई टू की लाइन कहती है कि हम आपका रंग क्या करेंगे, बदल देंगे। यदि साइन होए तो वो कॉस में, कॉस है तो साइन में, टेन है कॉट में, कॉट है टेन में, तो यहाँ का हमारे पास क्या है, कॉस है, तो ये बदल जाएगा किसमें, साइन एक्स में। इस प्रकार यहाँ हो जाएगा कॉस स्क्वायर एक्स अपान क्या हो जाएगा, साइन स्क्वायर एक्स। इसे हम लोग लिखेंगे cos x upon sine x का whole square. Cos upon sine को क्या बोलते हैं, कॉट एक्स, तो इसका होल स्क्वायर हो जाएगा, जिसे हम लोग क्या लिख सकते हैं, कॉट स्क्वायर एक्स। ये रहा आपका कौन सा, दायां पक्ष, ठीक है, अर्थात बायां पक्ष बराबर क्या हो गया हमारे पास, दायां पक्ष हो गया, ठीक है। इस प्रकार आपकी सवाल नंबर आठ क्या होती है, हल होती है। सवाल नंबर नौ की ओर देखिए। सवाल नंबर नौ हमारे पास है कॉस तीन पाई बाई टू, कॉस तीन pi by two plus x. आगे हमारे पास cos two pi plus x, फिर उन्होंने लिखा है बड़े ब्रैकेट में cot three pi by two minus x plus cot two pi plus x, और बराबर हमें प्रूव करना है एक, ठीक है। देखिए एल एच एस हमारा क्या हो जाएगा, कॉस तीन pi by two plus x into cos two pi plus x in bracket cot cot तीन pi by two minus x plus cot two pi plus x, ठीक है, बराबर क्या है, अच्छा एल एच एस हम लिख ही रहे हैं, तो ये हमारा क्या हो गया, एल एच एस। देखिए सबसे ज्यादा आपको ध्यान देना है कि ये कोऑर्डिनेट में इसकी वैल्यू जो बदल रही है वो कैसे, ये देखिए ये लाइन है एक्स अक्ष की, ये वाई है, इसे हम लोग जीरो डिग्री बोलते हैं, इसे पाई बाई टू बोलते हैं, इसे क्या बोलते हैं पाई, इसे तीन पाई बाई टू, इसे टू पाई। फिर से ऐसे ही क्या करते रहते हैं हम लोग, इसमें इसमें चक्कर लगा रहे होते हैं, ठीक है। ध्यान से देखिए ये जो लाइन है, ये लाइन कहती है कि ये नो चेंज, किसी भी अनुपात को ये बदलेगी नहीं, लेकिन ये लाइन कहती है चेंज, क्या बोलती है, चेंज। अगर इस पर कोई अनुपात है तो वो क्या करेगा, उसे बदल देगा। ध्यान से देखिए, ये तीन pi by two plus x लिखा है। अगर तीन पाई बाई टू ये है और उसमें आप कुछ भी जोड़ेंगे तो कौन सा खाना मिलेगा आपको, चौथा मिलेगा। ए एस टी सी के हिसाब से कॉस और सेक यहाँ क्या रहते हैं, पॉजिटिव रहते हैं। चौथे खाने में कॉस और सेक क्या रहते हैं, पॉजिटिव रहते हैं। तो यहाँ हमारे पास कॉस है, कॉस क्या रहेगा, पॉजिटिव रहेगा। लेकिन यहाँ तीन पाई बाई टू पे खड़े हैं, जो लाइन है वो क्या कह रही है, हम बदल देंगे आपको, तो कॉस क्या हो जाएगा, साइन हो जाएगा, साइन एक्स। ठीक है, अगली बात क्या है, cos two pi plus x. यहाँ हमारे पास टू पाई है और टू पाई में जैसे ही कुछ जोड़ोगे तो खाना कौन सा मिलेगा, पहला खाना। पहले खाने में क्या रहता है, ऑल पॉजिटिव, मतलब क्या हो जाएगा, अनुपात तो बदलेगा नहीं, ये हो जाएगा कॉस एक्स। ठीक है, अगली बार उन्होंने कहा कॉट तीन pi by two minus x, ये तीन पाई बाई टू है और इसमें जैसे कुछ घटाओगे तो खाना आपको कौन सा मिलेगा, तीसरा खाना। तीसरे खाने में टेन और कॉट क्या होते हैं, पॉजिटिव होते हैं, बाकी सब क्या होते हैं, निगेटिव। लेकिन हम जिस लाइन पे खड़े हैं वो लाइन कह रही है हम अनुपात क्या करेंगे, बदलेंगे। तो कॉट जो हमारा है वो किसमें बदल जाएगा, टेन में बदल जाएगा। प्लस यहाँ जो हमारा cot pi two pi plus x है, टू पाई में कुछ भी जोड़ेंगे तो पहला खाना, और पहले खाने में सब पॉजिटिव, तो कॉट का काट रहेगा और ये हो जाएगा कॉट एक्स। ठीक है, क्या कर लीजिए, इन लोगों को बदल लीजिए, ये हो जाएगा हमारे लिए प्रिय sine x into cos x, यहाँ हो जाएगा क्या, टेन को क्या बोलते हैं, sine x upon cos x plus cos x upon क्या हो जाएगा, साइन एक्स। ये किसके लिए सूत्र होता है, टेन और कॉट के लिए। हल कर लीजिए इसे, ये हो जाएगा क्या, sine x into cos x bracket में ये हो जाएगा, साइन का इधर गुणा होगा साइन स्क्वायर एक्स, कॉस का यहाँ होगा तो cos square x upon sine x into क्या हो जाएगा, cos x. Sine x into cos x, sine x into cos x से क्या हो जाएगा, कैंसिल, जो बचेगा वो क्या हो जाएगा, sine square x plus cos square x, जिसका मान कितना होता है, एक। ठीक है, इस प्रकार ये आपको क्या मिल गया, दायां पक्ष। ठीक है, तो आज की वीडियो में हमने प्रश्नावली तीन दशमलव तीन की नौ सवालें कवर की हैं। आगे की वीडियो में हम बची सवालों को कवर करेंगे। I hope video आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।